Hello everyone, welcome to study with Gyan Prakash. दोस्तों शुरू करते हैं 23 फरवरी के करंट अफेयर, लेकिन उसके पहले करेंगे कल के जितने भी प्रश्न थे उसका एक सुपर फास्ट रिवीजन। तो हाल ही में संपन्न Australian open 2021 का फीमेल सिंगल जीत लिया है जापान की नाओमी ओसाका ने। और एक किताब आ रही है stories I must tell the emotional journey of an actor, किताब होगी कबीर बेदी की आत्मकथा, ये किताब अप्रैल में आएगी। और उत्तर प्रदेश में एक सेवा मित्र नामक ऐप जारी होगा जो कि कारीगरों और कामगारों के लिए होगा। इससे क्या होगा कि आप अपने क्षेत्र के जो भी प्लम्बर और मतलब जो भी मिस्त्री वगैरह होते हैं उसको आप बुला सकेंगे। और गो इलेक्ट्रिक अभियान ये शुरू किया गया है सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के द्वारा। India Australia circular economy hackathon यानी कि आई एस को हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संबोधित किया है। और नीति आयोग की जो गवर्निंग काउंसिल है, प्रशासनिक परिषद, उसकी जो छठी बैठक हुई है उसकी अध्यक्षता भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की है। कौन सा देश एरो फोर नामक एक नई बैलिस्टिक मिसाइल ढाल विकसित कर रहा है? जवाब इसका बनेगा इजराइल। और I M I three point zero यानी कि इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष 3.0 को लॉन्च किया गया है श्री हर्षवर्धन के द्वारा। भारत ने वीजा सुविधा और चमड़ा प्रौद्योगिकी के संबंध में किसके साथ समझौता किया है? तो ये है इथियोपिया। और सी एस I R ने किसको बढ़ावा देने के लिए Bill and Melinda Gates Foundation के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये है स्वास्थ्य अनुसंधान। किस देश ने हिमालयी गुलाबी नमक को भौगोलिक संकेतों के रूप में पंजीकृत कराने का फैसला किया है? तो ये है हमारा पड़ोसी पाकिस्तान। और डीआरडीओ ने किस स्थान पर हेलिना और Dhruvastra anti tank guided missile का सफलतापूर्वक परीक्षण किया? तो ये है पोखरण, राजस्थान। और हाल ही में ई कुबेर भुगतान प्रणाली का शुभारंभ करने वाला जो पहला केंद्र शासित प्रदेश है बन गया है जम्मू कश्मीर। आगे बढ़ते हैं, लेकिन दोस्तों अगर आप रिवीजन करना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करना होगा, वहां पर आपको पीडीएफ के साथ साथ जो वीकली वीडियोज आते हैं उसका लिंक मिल जाएगा। हाल ही में संपन्न Australian open 2021 का फीमेल सिंगल जीत लिया है नाओमी ओसाका ने। वेरी इंपॉर्टेंट, इसलिए मैं इसका बार बार रिवीजन करवा रहा हूँ, ठीक है, इसको यहाँ पर याद रखना। और याद दोस्तों ये भी याद रखना कि नाओमी ओसाका ने इसके पहले ऑस्ट्रेलियन ओपन को 2019 में भी जीता था, 2020 में उन्होंने यूएस ओपन जीता था, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। ऑस्ट्रेलियन ओपन ग्रैंड स्लैम पुरुष सिंगल्स का खिताब किसने जीता है? सही जवाब इसका होगा नोवाक जोकोविच। तो काफी इंपॉर्टेंट है ये, ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही जवाब है। और नोवाक जोकोविच ने कई सारे रिकॉर्ड भी बनाए हैं, थोड़ा सा देख लेते हैं इनके बारे में कि वर्ल्ड के नंबर एक टेनिस खिलाड़ी नोवाक जोकोविच ने ऑस्ट्रेलियन ओपन के फाइनल मुकाबले में डेनियल मेदवेदेव को हराया है, ठीक है।
और दोस्तों यहाँ पर आपको एक बात और भी ध्यान देना होगा कि सर्वाधिक जो ग्रैंड स्लैम विजेता हैं, जैसा कि आप जानते हैं कि वर्ष में चार ग्रैंड स्लैम होते हैं, आगे मैं बताऊंगा कौन कौन से होते हैं। तो सबसे अधिक बार जीता है फेडरर और नडाल ने बीस बीस बार, लेकिन अब जोकोविच भी उनसे मात्र दो बार पीछे हैं, अट्ठारह बार वो जीत चुके हैं ग्रैंड स्लैम। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा बार जो ऑस्ट्रेलियन ओपन जीतने वाले खिलाड़ी हैं, पुरुष खिलाड़ी, नोवाक जोकोविच रिकॉर्ड नौ बार जीत चुके हैं सबसे अधिक बार। तो ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जा सकता है कि सबसे ज़्यादा बार ऑस्ट्रेलियन ओपन मेल सिंगल्स का खिताब जीतने वाला खिलाड़ी कौन है। अगर ऐसा क्वेश्चन आएगा तो जवाब बनेगा नोवाक जोकोविच। इसके अलावा राय एमरसन ऑस्ट्रेलिया छह बार और रोजर फेडरर स्विट्जरलैंड छह बार जीत चुके हैं। आंद्रे अगासी, जैक क्राफोर्ड और केन रोसोवाल, इन लोगों ने चार चार बार जीता है ऑस्ट्रेलियन ओपन। तो याद रखना नोवाक जोकोविच ने रिकॉर्ड बना दिया है, जो कि सर्बिया के रहने वाले हैं। ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि नोवाक जोकोविच कहाँ के खिलाड़ी हैं, तो ये सर्बिया के हैं और इन्होंने रिकॉर्ड नौ बार जीता है ऑस्ट्रेलियन ओपन। ठीक है, तो इन्होंने दो हज़ार आठ में, ग्यारह में, बारह में, तेरह में तीन बार लगातार, ग्यारह बारह तेरह, फिर पंद्रह सोलह और उन्नीस, फिर उन्नीस बीस और इक्कीस में लगातार। ठीक है, तो दो बार इन्होंने तो लगातार ही जीता है। और फ्रेंच ओपन इन्होंने जीता है सिर्फ एक बार दो हज़ार सोलह में। विम्बलडन को इन्होंने पांच बार जीता है दो हज़ार ग्यारह, चौदह, पंद्रह, अठारह, उन्नीस में। और यूएस ओपन जीता है इन्होंने तीन बार, ग्यारह, पंद्रह और अठारह में। तो ये सारे रिकॉर्ड जो हैं ये आपको याद रखने होंगे। बेसिकली आप इतना याद रखना कि ऑस्ट्रेलियन ओपन दो हज़ार इक्कीस का मेन सिंगल्स जीत लिया है नोवाक जोकोविच ने और उन्होंने रिकॉर्ड इसे नौ बार जीता है। ठीक है, ऑस्ट्रेलियन ओपन ग्रैंड स्लैम पुरुष डबल्स का खिताब किसने जीता है दोस्तों? तो इसका सही जवाब क्या बनेगा? ऑप्शन ऑप्शन सी, फिलिप पोलासेक और इवान डोडिक की जोड़ी ने पूर्व चैंपियन राजीव राम और जो सलिसबरी को हराया है। तो सही जवाब इसका बनेगा ऑप्शन सी। आगे बढ़ते हैं, कौन सा जहाज N A V D E X twenty one और I D E X twenty one में भाग लेने के लिए संयुक्त अरब अमीरात के अबू धाबी पहुंच गया है? तो ये जहाज है भारतीय सेना का I N S प्रलय। तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल करेक्ट है। फिलहाल आपको बता दें कि भारतीय नौसेना का जहाज प्रलय बीस से पच्चीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस तक निर्धारित N A V D E X, N A V क्या होता है? नेवल डिफेंस एग्जीबिशन इक्कीस, नौसेना रक्षा प्रदर्शनी और I D E X twenty one मतलब इंटरनेशनल डिफेंस एग्जीबिशन इक्कीस में भाग लेने के लिए उन्नीस फरवरी को यूएई पहुंचा है। ये अभ्यास इस क्षेत्र की अग्रणी अंतर्राष्ट्रीय नौसैनिक और रक्षा प्रदर्शनियों में से एक है। तो ये एक एग्जीबिशन है जिसमें भारतीय नौसेना का जहाज प्रलय वहां पर गया हुआ है। बीस फरवरी को कौन-कौन से राज्यों ने अपना स्थापना दिवस मनाया है? तो सही जवाब इसका क्या होगा? अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम ने, यानी कि उपरोक्त दोनों ने। तो फ्रेंड्स आपको बता दें कि अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम ने 20 फरवरी दो हज़ार उन्नीस सौ सत्तासी को अपना राज्य का दर्जा प्राप्त किया था। इनकी स्थापना कब हुई थी? 1987 में। अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू और राज्यपाल हैं बी डी मिश्रा। मिजोरम के मुख्यमंत्री हैं जोरमथांगा और राज्यपाल हैं पी एस श्रीधरन पिल्लई। हाल ही में किस देश ने पेरिस जलवायु परिवर्तन समझौते में वापसी की है? सही जवाब इसका क्या होगा? सही जवाब इसका होगा ऑप्शन डी, अमेरिका ने। जैसा कि आप जानते हैं कि 2018 में अमेरिका ने पेरिस जलवायु परिवर्तन समझौते से मतलब इस, इस ग्रुप में बने रहने से इनकार कर दिया था और फाइनली उन्होंने इस ग्रुप को लीव कर दिया था। लेकिन अब अमेरिका के जो नए राष्ट्रपति आए हैं जो बाइडन, उन्होंने इस ग्रुप में वापसी कर ली है। याद रखना कि अमेरिका ने आधिकारिक तौर पर 19 फरवरी 2021 को पेरिस जलवायु परिवर्तन समझौते में फिर से वापसी करी है। लक्षद्वीप में किस मंत्रालय ने अटल पर्यावरण भवन की शुरुआत करी है? अटल पर्यावरण भवन, और ये कौन है मंत्रालय? Option A B C D. सही जवाब होगा पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय। तो फ्रेंड्स, केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने 19 फरवरी 2021 को लक्षद्वीप में अटल पर्यावरण भवन का उद्घाटन किया है। अटल पर्यावरण भवन का उद्घाटन करते हुए मंत्री ने कहा कि लक्षद्वीप एक व्यापक विकास से गुजरेगा, वह भी प्रकृति के प्रति केंद्र शासित प्रदेश की प्रतिबद्धता से समझौता किए बिना। और मंत्री ने लक्षद्वीप के प्रशासन में विभिन्न विभागों के सचिवों के साथ उच्च स्तरीय बैठकों में भी भाग लिया है। वह सुहेली, कदमत और बारंगम द्वीपों में कार्यक्रमों में भी भाग लेंगे और केंद्र शासित प्रदेश के वन और पर्यावरण विभाग की प्रमुख अभिनव पहलुओं का मूल्यांकन भी करेंगे। भारत और इंडोनेशिया की सेनाओं ने हाल ही में पैसेज सैन्य अभ्यास कहां पर स्टार्ट किया है? तो भारत और इंडोनेशिया की सेनाओं ने ये अभ्यास स्टार्ट किया है अरब सागर में। तो ऑप्शन बी हमारा यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। दोस्तों, भारत और इंडोनेशिया की नौसेना ने समुद्री क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के मकसद से 18 फरवरी को अरब सागर में सैन्य अभ्यास किया है। भारतीय नौसेना के पोत आईएनएस तलवार और इंडोनेशिया की नौसेना के बहुउद्देशीय पोत केआरआई बुंग टोमो ने इस अभ्यास में हिस्सा लिया है। भारतीय नौसेना ने एक ट्वीट में बताया है कि सेनाओं के बीच तालमेल बढ़ाने और द्विपक्षीय समुद्री सहयोग को मजबूत करने के लिए भारतीय नौसेना के पोत आईएनएस तलवार और इंडोनेशियाई नौसेना के पोत केआरआई बुंग टोमो ने अरब सागर में बृहस्पतिवार को पैसेज अभ्यास में हिस्सा लिया है। हाल ही में किस राज्य ने मिशन लाल लकीर को मंजूरी दी है? तो यहाँ पर तस्वीर आपके सामने है, अगर आप पहचान गए होंगे तो सही जवाब पता चल गया होगा आपको, ऑप्शन बी पंजाब। ठीक है, तो दोस्तों इसका सही जवाब है पंजाब। तो पंजाब मंत्रिमंडल ने सभी गांवों में मिशन लाल लकीर को लागू करने की मंजूरी दे दी है। लाल लकीर में आने वाली जायदादों के लिए अधिकारों का कोई रिकॉर्ड उपलब्ध न होने के कारण मौजूदा समय में असली मुद्दे के अनुसार इसका मुद्रीकरण नहीं किया जा सकता और न ही रखा जा सकता है। तो यहाँ पर बेसिकली बात यह है कि जो भी ज़मीन अभी तक एक तरीके से लावारिस टाइप की हैं, उनको जो है सही तरीके से मैनेज करने के लिए ये जो स्कीम है वो चलाई जा रही है। इसको नाम दिया गया है मिशन लाल लकीर। ठीक है, एनटीपीसी ने हाल ही में किस रूट पर हाइड्रोजन फ्यूल बस सेवा शुरू करने की बात कही है? अभी ये सेवा कब से शुरू होगी ये डेट क्लियर नहीं है, लेकिन ये चलेगा हाइड्रोजन से। तो सही जवाब इसका होगा दिल्ली जयपुर रूट पर। ऑप्शन ए हमारा यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। तो भारत का सबसे बड़ा ऊर्जा समूह एनटीपीसी लिमिटेड, जिसको आप कहते हैं national thermal power corporation limited, तो दिल्ली जयपुर सड़क मार्ग पर एक प्रीमियम हाइड्रोजन ईंधन बस सेवा शुरू करने की योजना बना रहा है। बता दें कि यह भारत में पहली F C E V bus service होगी जिसे इस शहर से दूसरे शहर में आने जाने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। हालांकि ये बस सर्विस कब से शुरू हो रही है इसके बारे में अभी कुछ खुलासा नहीं हुआ है। और बात करें अगर एनटीपीसी के बारे में तो इसकी स्थापना हुई थी 1975 में। हेडक्वार्टर मिलेगा आपको नई दिल्ली इंडिया में। तीसवीं एड्रियाटिक पर्ल टूर्नामेंट किस देश में आयोजित किया जा रहा है? सही जवाब क्या होगा? सही जवाब होगा ऑप्शन ऑप्शन बी मॉन्टेनेग्रो में। तो फ्रेंड्स, भारतीय मुक्केबाजों ने बुडवा में तीस में जो ये तीसवां एड्रियाटिक पर्ल टूर्नामेंट है वहां पर अपना शानदार प्रदर्शन जारी रखा है। मॉन्टेनेग्रो से लगातार भारत के लिए अच्छी खबरें आ रही हैं। भारतीय बॉक्सरों ने अब तक दो स्वर्ण, दो रजत और तीन कांस्य पदक जीत लिया है। देश के पहले डिजिटल विश्वविद्यालय का उद्घाटन कहां पर किया गया? देश का पहला डिजिटल विश्वविद्यालय ये खोला जा रहा है केरल में। तो ऑप्शन सी बिल्कुल यहाँ पर सही है। केरल ने शैक्षणिक क्षेत्र में प्रगति की ओर एक बड़ा कदम बढ़ाते हुए देश के पहले डिजिटल विश्वविद्यालय की शुरुआत की है। तिरुवनंतपुरम के पास मंगलापुरम में स्थित टेक्नो सिटी में इस विश्वविद्यालय का उद्घाटन किया गया है। राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान ने विश्वविद्यालय पट्टिका का अनावरण किया, जो कि केरल डिजिटल विज्ञान नवाचार एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय के चांसलर भी हैं। मुख्यमंत्री और राज्यपाल ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से समारोह को संबोधित किया है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री ने हाल ही में किस शहर का नाम बदलकर नर्मदापुरम कर दिया है? हालांकि अभी नाम पूरी तरह से हुआ नहीं है, लेकिन यही नाम रखा जाएगा और ये है पुराना नाम होशंगाबाद। तो होशंगाबाद जो शहर है उसका नया नाम होगा नर्मदापुरम। तो फ्रेंड्स, सही जवाब ऑप्शन बी है। और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने होशंगाबाद का नाम नर्मदापुरम किए जाने संबंधित ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि जल्दी नाम बदलने को लेकर प्रस्ताव केंद्र को भेज दिया जाएगा। और अब बारी है क्विज नंबर 22 की। प्रायद्वीपीय भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु कन्याकुमारी कहाँ पर स्थित है? तो फ्रेंड्स, यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने बहुत ही शानदार आंसर राइटिंग की है। जितने भी लोग यहाँ पर आंसर राइटिंग कर रहे हैं उनकी सफलता में कोई संदेह नहीं है। अगर आप अभी तक आंसर राइटिंग नहीं कर रहे हैं तो आज ही आप लोग भी स्टार्ट कर दें, ठीक है।
फिलहाल आज यहाँ पर मैं दीक्षा दुबे का नाम फीचर कर रहा हूँ और इन्होंने भी बहुत ही शानदार आंसर लिखा है। इन्होंने बताया कि कन्याकुमारी भारत मुख्य भूमि का दक्षिणतम जिला तथा बिंदु है। यह भूमध्य रेखा के उत्तर में है और कर्क रेखा के दक्षिण में स्थित है। यहाँ अरब सागर, बंगाल की खाड़ी और हिंद महासागर का संगम होता है। कन्याकुमारी तमिलनाडु राज्य में स्थित है और विदेशी पर्यटकों द्वारा इसे अलेक्जेंड्रिया ऑफ ईस्ट की उपमा दी गई है। यहाँ विवेकानंद रॉक मेमोरियल भी काफ़ी प्रसिद्ध है। तो थोड़ा सा देखते हैं एक मैप में। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये जो रेखा है जीरो डिग्री रेखा, इसी को आप क्या कहते हैं, इसी यही रेखा जो आप देख रहे हैं ये है हमारी इक्वेटर रेखा, ठीक है। यानी कि पृथ्वी को दो बराबर भागों में ये बांटती है। और हमारा प्यारा भारत जो कि आपको यहाँ पर पीले रंग में दिखाई दे रहा है, तो हमारा प्यारा भारत क्या है, ये इक्वेटर के उत्तर में है। जैसा कि आप समझ सकते हैं कि अगर आप एक प्लस बनाएं तो इधर ईस्ट होता है, इधर वेस्ट, ऊपर की तरफ नॉर्थ होता है, नीचे की तरफ साउथ होता है। तो इक्वेटर से आप ऊपर जा रहे हैं, यानी कि इक्वेटर से भूमध्य रेखा से उत्तर में स्थित है भारत। तो ये जो तमिलनाडु में स्थित है, जो यहाँ पर आप देख रहे हैं इंदिरा पॉइंट, तो ये भी ये जो इक्वेटर है इसके उत्तर में स्थित है। लेकिन अगर हम बात करें कर्क रेखा के बारे में, तो कर्क रेखा क्या है? देखो दोस्तों, ये जो रेखा आप देख रहे हैं ना, इससे साढ़े तैंतीस डिग्री ऊपर से जो रेखा जाती है साढ़े तैंतीस डिग्री, उसे कहते हैं कर्क रेखा, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है। तो इसके दक्षिण में स्थित होगा इंदिरा पॉइंट। इसको ऐसे समझिए आप, ये है कर्क रेखा, ठीक है, और यहाँ है आपका जो कन्याकुमारी है, तो ये दक्षिण में है। तो आंसर बिल्कुल करेक्ट है कि प्रायद्वीपीय भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु कन्याकुमारी जो है ये भूमध्य रेखा के उत्तर में है और कर्क रेखा के दक्षिण में स्थित है। और अब बारी है आज के क्वेश्चन की। 2011 की जनगणना के अनुसार, 2011 की जो जो जनगणना है वो अभी भी काफ़ी प्रासंगिक है। और ये क्वेश्चन पूछा गया था खंड शिक्षा अधिकारी परीक्षा प्रारंभिक परीक्षा जो कि अगस्त 2020 में हुई थी। तो क्वेश्चन ये पूछा गया था कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसमें प्रति 100 बालिकाओं जिनकी उम्र 0 से 6 वर्ष के बीच में है की संख्या पर बालकों की संख्या कितनी है, मतलब सर्वाधिक किस राज्य की है। और चार विकल्प आपके सामने हैं, बिहार, पंजाब, हरियाणा और पश्चिम बंगाल। इसका आंसर आप लोग लिखिएगा। 2011 का जो सेंसस है उस पर आधारित क्वेश्चन अभी भी पूछे जाएंगे, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर 2011 सेंसस पर आप एक महत्वपूर्ण वीडियो देखना चाहते हैं तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करना, या फिर सिंपली यहाँ आई बटन कहीं मिलता है वहाँ पर आप क्लिक करोगे तो आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो दोस्तों आज का वीडियो में बस इतना ही, हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। आज्ञा दीजिए, नमस्कार, जय हिंद।